नमस्कार, मैं हूं रिंकेश कुमार और आप देख रहे हैं SMNewsLive। आज जिस चेहरा के साथ मैं, अ, यहाँ बैठा हुआ हूं वो चेहरा आज नाम का मोहताज नहीं है। बाकी मैं आपको बता दूं, मेरे साथ में है ComedianRajSoni। सबसे पहले तो बहुत-बहुत, अ, स्वागत है हमारे चैनल SMNewsLive में sir.
Thank you so much. SMNewsLive देखने वाले सभी दर्शकों को मेरा सादर प्रणाम और रिंकेश जी बहुत-बहुत शुक्रिया, आप हम तक पहुँचे। Thank you so much.
Thank you.
तो सबसे पहले आप अपने स्ट्रगल के बारे में बताइए राज जी।
हम भी उस मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं।
जो सच में मिडिल क्लास है।
हाँ, तू चुप रहना बीच में।
बिल्कुल।
हाँ, तो अ, हमारा वही होता है कि मम्मी-पापा चाहते हैं कि बेटा एक अगर 2 बेटे हैं तो एक डॉक्टर बन जाए, एक इंजीनियर बन जाए।
इंजीनियर बन जाए।
ये तो नालायक बन गया।
हट! चुप।
अच्छा। अच्छा।
हाँ, मतलब तो अ, ऐसे ही मेरे जो अ, मेरे जो पेरेंट्स थे वो भी चाहते थे कि मैं डॉक्टर बनूँ।
अच्छा।
लेकिन इसको सुई से खुद डर लगता है।
डॉ- सुई से खुद डर लगता था। अरे, अरे, अरे।
<chuckles> तो अ, होता क्या है कि आप अ, किस तरफ आपका रुझान बढ़ जाता है, उन दिनों अ, लाफ्टर के शोज़ आ रहे थे और मैं अ, टीवी वगैरह देखकर कॉमेडी अ, जो भी कॉमेडियन कॉमेडी सीन होती थी उसको मैं बहुत ज़्यादा पसंद करता था।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो यही वजह है कि मैं उस तरफ खींचा चला गया और ये जो आपने कहा कि घर वालों से तो सही है कि मैं अगर शोज़ भी करता था, धीरे-धीरे मैं शोज़ मिलने शुरू हो गए थे, तो मैं अगर 8-10 शोज़ करता था तो 1-2 ही बताता था कि सैटरडे संडे था इसलिए मैं गया था शो करने के लिए।
हम्म, हम्म। अच्छा, पहले बताते भी नहीं थे।
नहीं।
अच्छा, अच्छा।
<laughs>
झूठा था ना पहले से।
<laughs> अच्छा, अच्छा।
अच्छा।
अच्छा, एक चीज बताइए, आप गांव में अक्सर कहा जाता है कि अ, नहीं ठीक है, अ, तुम वो सोच रहे हो लेकिन उसमें कोई करियर, करियर नहीं है, ऐसा बहुत लोग भी बोलते हैं। और लोग जब घर में आके बोलते हैं तो गार्जियन को भी ऐसा लगने लगता है कि नहीं अ, सही में फालतू का काम कर रहा है। तो ऐसा भी कुछ सुनने को मिला क्या?
<chuckles> ये यहाँ पर मेरे साथ उल्टा हुआ। अ, मेरे यहाँ घर अ, जो बाहरी लोग थे वो आकर उल्टे कहते थे कि आपका बेटा सही कर रहा है। मेरे पापा जा-जाकर दूसरे के पास कहते थे बताइए ऐसा करियर चुन लिया है, इस लाइन में जाना चाह हाँ <laughs> और फिर और फिर वो इनको समझाते थे कि नहीं-नहीं आज उस आप देखिए बहुत नाम होगा, बहुत पैसे आएँगे और लोग जो है राज के नाम से आपको पहचानेंगे।
अच्छा, पापा ही दूसरे को बोलते थे। अच्छा, अच्छा।
तो फिर धीरे-धीरे उनकी सोच में परिवर्तन आने लगा। जैसा आपने कहा कि अक्सर अ अ, लोग आकर कह हाँ, लेकिन मेरे यहाँ उल्टा था।
लोग आके कहते हैं घर में, हाँ।
लोग आकर कहते थे कि नहीं-नहीं करने दीजिए, जो कर रहा है वो सही जा रहा है।
तो किस एज में आपको ये लगने लगा था कि नहीं मुझे, अ, इसी लाइन में जाना है?
सत्तर साल की उम्र में।
हट!
<laughs> तो अभी नहीं हुआ है रोमियो।
मैं मेरी अभी 70 नहीं हुआ है, ठीक है? हाँ।
बचा हुआ उम्र बता रहा था।
अच्छा बच्चा। तो <clears throat> मुझे अ, 12th अ, में आने के बाद जब मैं 12th में आया तो थोड़ा बहुत पहले करता था।
अच्छा।
12th में आने के बाद धीरे-धीरे मैंने इस क्षेत्र में ज़्यादा अ, इंटरेस्ट लेना शुरू कर दिया और फिर उस समय अ, अच्छे खासे अ, शोज़ के लिए भी इंक्वायरी आने लगी मेरे लिए। तो फिर मुझे लगता है 12th के बाद से मैंने इसे अ, अच्छे तरीके से हाँ अ, बढ़ाना शुरू किया, लेकिन ग्रेजुएशन के बाद मैं प्रॉपर इसमें चला गया।
एज अ करियर।
अ
Part one, part two, part third तो इसने केवल पढ़ दिया।
मन नहीं था।
मन नहीं था ना घर वालों का प्रेशर था।
अरे रोमियो।
हाँ, तो बात सही कह रहे हैं।
हाँ।
अ, 12th तक तो मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाई, पार्ट 1 तक भी ठीक-ठाक पढ़ाई की।
हाँ।
उसके बाद मुझे लग रहा था अब ना हो पाएगा।
अब ना हो पाएगा।
अब इसी में करियर बनाना है क्योंकि इसी में ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहा था तो फिर अब लोगों का प्यार मिलना शुरू हो गया था तब तक और फिर धीरे-धीरे लोग पसंद करने लगे। फिर मैंने उन सभी चीज़ों को छोड़कर इसे ही अपने अ, स्टैंड-अप कॉमेडी को ही अपना करियर चुना।
राज जी एक चीज़ बताइए, अभी आपने कहा मैंने पढ़ना छोड़ दिया, लेकिन एक चीज़ बताइए अ, लोग कहते हैं कि किसी भी क्षेत्र में हो आप अ, किसी भी क्षेत्र में आप जाना चाहें तो पढ़ना तो पड़ेगा।
बिल्कुल, अगर एक आर्टिस्ट हो और एक पढ़ा-लिखा आर्टिस्ट हो, दोनों में अंतर हो जाता है। तो मैं अपने किसी भी कॉमेडी में फूहड़ता नहीं डालता हूँ। अ अ, फूहड़ता बोले तो आजकल जो गाने-वाने बज रहे हैं, गंदे-गंदे गाने अ, तो मैं उन चीज़ों से अलग वीडियो क्रिएट करता हूँ ताकि सारे फैमिली मेंबर भी देख सकें।
फूहड़ता इन द सेंस? अच्छा, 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 नहीं सही बात।
और पढ़ाई भी बहुत ज़रूरी है, पढ़ाई के साथ-साथ अगर आप अ, किसी फ़ील्ड में जा रहे हो तो आपके पास नॉलेज भी होता है लोगों से बात करने का या आपकी स्किल डेवलप होती है ज़्यादा। तो ये मुझे अ, पढ़ाई का तो ये बेनिफिट है। मैंने ग्रेजुएशन किया है, ऐसा नहीं पढ़ा नहीं, ग्रेजुएशन किया है, ग्रेजुएट हूँ मैं।
<laughs> अभी अभी रोमियो रोमियो बोल रहे थे प पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3 <laughs> पढ़ दिया।
केवल पढ़ दिया है। डिग्री लिया है केवल।
देख रहे
नहीं लेकिन अ, पढ़ाई तो करता था ना।
हाँ, एग्ज़ाम में देख रहा था कौन बताएगा कौन बताएगा।
<laughs> ऐसा नहीं है।
अच्छा, अच्छा।
वो तो मैंने इसकी हेल्प की।
अच्छा आपने की?
यस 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 मैं जाकर ना
कैसे, कैसे? हाँ।
हाँ, तू क्या करता था?
रात को इसको पढ़ाता था।
अरे बाप रे!
अरे बाप रे बाप!
यही पढ़ाता था मैं।
अच्छा आप कितना पढ़े लिखे हैं रोमियो?
मैं तो चार बजे तक पढ़ा था।
<laughs> 4 बजे तक
मतलब कब 4 बजे?
मतलब कब 4 बजे तक?
पौने चार बजे बैठता था पढ़ने, चार बजे तक पढ़ता था।
हाँ। अरे तो अच्छा।
अच्छा, इतना पढ़ाई करता था ये।
मान के चलिए गार्जियन आपके मान गए कि ठीक है, लेकिन गार्जियन कभी-कभी ये भी बोलते होंगे कि तुम करते हो लेकिन रुपया नहीं आता है, ऐसा भी ऐसा भी कुछ आता था क्या?
हाँ, बिल्कुल आया था और ख़ास करके पैंडेमिक के समय में तो म बहुत म कोरोना के समय में बहुत दिक्कतें आई थी।
कोरोना। जी, जी।
हाँ, शुरू में अ, पापा ल पापा लोग का ये कहना था कि वो अपनी जगह सही भी थे कि सरकारी नौकरी होना चाहिए या फिर कोई जॉब हो जिसमें फ़िक्स्ड हो कि तुम्हारे पास रुपए आएँगे ये वो करके।
हुँ, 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 हुँ।
तो उस समय मुझे भी थोड़ा दुःख होता था, अरे यार! ये तो मतलब बिल्कुल सही बात कर मैं भी टेंशन में आ जाता था। अ, लेकिन हाँ, उम, ऐसा कभी-कभी लगता था जब आपको अ, कहीं आप ऑडिशन दे रहे हो, आप सेलेक्ट नहीं हो रहे हो, तो फिर मुझे ऐसा लगता है सोशल मीडिया ने मुझे मेरा बहुत साथ दिया।
कि पापा सही कहते थे। हुँ, हुँ, हुँ।
आज यूट्यूब और फेसबुक से मुझे पैसे आ जाते हैं, शोज़ से पैसे आते हैं। तो अ, कुछ-कुछ ऐप हैं उन वो उम, पे करता है। तो अब उन लोगों को लगता है कि चलो सही है। अ, बिल्कुल इ इसके ऊपर मेरा कोई खर्च नहीं है। ब ये और इतना मेरा कहिए कि अ, जो इमोशनली अटैचमेंट होता है, वो मेरा इसके साथ हो गया है।
साले रुलाएगा क्या?
अ, नहीं।
अच्छा। तो राज सोनी को कब लगा कि सही में Comedian Raj Soni हो गया है?
अ, क्योंकि उम, जब लोग मुझे मैय्यत में नहीं बुलाने लगे।
<laughs> क्या बात है।
और शक्ल तो देख ही रहे हो।
कॉमेडियन वाली अरे।
देख कर ही हँसी आ जाए।
जैसे ही मैं गया लोग पहचानने लगे, तो ये अच्छा लगता है जब लोग पहचानने ल हाँ।
फ़ोटो खिंचवाने लगे।
कई जगह नहीं पहचानते।
हाँ, कई जगह नहीं पहचानते क्यों?
कि आपको पहचानते हैं?
हाँ, क्योंकि मैं साथ में नहीं रहता हूँ ना।
<laughs> अच्छा इसीलिए नहीं पहचानते।
हाँ।
हाँ, जब ये साथ में रहता है तो ज़्यादा लोग पहचानते हैं, ये बात सही है।
तो ज़्यादा लोग पहचान और दर्शक को या फिर हमारे गार्जियन को एक संदेश दें सर कि आज के कल के जो बच्चे हैं अ, और आजकल के जो गार्जियन हैं, जो अ, गाँव में अभी भी लोग बाहर नहीं निकलने देते हैं या फिर अ, अलग-अलग दूसरे नए-नए क्षेत्र में नहीं जाने देते हैं, उनके लिए ये क्या बोलना चाहेंगे आप?
देखिए अ, मुझे लगता है कि अ, मौका उनको मिलना चाहिए जो डिज़र्व करते हैं और अगर आपके बच्चे में वो काबिलियत है, वो उस क्षेत्र के लिए ही बने हैं, तो उसमें उन्हें जाने दिया जाए, थोड़ा समय दीजिए, उन पर भरोसा रखिए, वो साबित करके दिखाएँगे। बस एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा उन सभी बच्चों से जो अलग-अलग फ़ील्ड को चूज़ कर रहे हैं, बस नशा से दूर रहिएगा, बाकी अपने काम में दिल लगा के मेहनत कीजिए। फिर जो है कहते हैं ना कि किसी चीज़ को पूरी शिद्दत से चाहो तो सारी कायनात उसे तुमसे मिलाने में जुट जाती है।
शिद्दत से
मैंने एक लड़की को चाहा था।
हाँ, हाँ।
शिद्दत से।
शिद्दत से।
अच्छा।
हाँ, फिर?
सारे का सारे कायनात अलग करने में जुट गए।
सारे कायनात आपको अलग कर दे
हाँ यार।
तो हो सकता है उसमें भी तेरा भला हो, हो सकता है अगर तू अभी उस चक्कर में रहता तो अभी आगे नहीं बढ़ पाता।
हाँ।
अरे हाँ यार, ये तो मैंने सोचा ही नहीं।
सही।